Hello friends, happy Sunday and good morning. Kanha ji की कृपा से आशा करती हूँ आप लोग सब अच्छे होंगे, हम भी ठीक ठाक है। सुबह सुबह मैं बनाऊंगी आज घुगनी बंगाली स्टाइल में। मैंने कढ़ाई में तेल चढ़ा दी, उसमें जीरे डाल दिया साबुत। यहाँ पे मैंने अदरक और सूखी लाल मिर्च पीस ली थी मसाले के लिए, इसको भी डाल दूंगी कढ़ाई में। फिर मैं डाल दूंगी इसमें नमक, हल्दी, कश्मीरी मिर्च पाउडर सब डाल के भूंज लूँगी अच्छे से। और ये सब्जी जो है ना, सफ़ेद मटर और आलू को उबाल के बनाया जाता है। मैंने उबाल ली थी पहले से ही, अब इसको डाल दूंगी। देखिए ऐसे होता है, बंगालियों में खाया जाता है। चाहे आप चाट बना के खा सकते हो, ऐसे सब्जी पूड़ी पराठे लूची बोलने वाली थी मैं, सबके साथ खा सकते हो। मैं तो मुरमुरा के साथ खाऊंगी। बन गई मेरी सब्जी। इधर मैंने पूड़ी तल ली थी अपने बेटी के लिए, मेरी बेटी को पूड़ी खाना था। तो ये देखिए सब्जी बन गई है। सबको कटोरी कटोरी में डाल दिया, बारीक करके कच्चा प्याज काट के डाल दी थी मैंने सब्जी में। अब इसमें थोड़ी सी नींबू निचोड़ लूँगी, सारे कटोरी में नींबू निचोड़ देंगे। और पूड़ी भी इधर चार तली थी, ज़्यादा नहीं क्योंकि हमें तो मुरमुरा खाना था। इधर मेरे हस्बैंड खीरा छील रहे थे, मसाला भी डाल दूंगी, जो मसाला मैं बना रखी थी होममेड, मैंने पहले ही बताया था। खीरा भी बारीक करके काटी थी तो इसको भी डाल लूँगी। मतलब बिल्कुल चाट जैसा बना के खाना है, काला नमक भी डाल लेना है। तो बस यही था सुबह की नाश्ता, मुरमुरा के साथ खा रही हूँ मैं। देखिए <laughs> दिन के खाने में था कलमी की साग लाए थे इन्होंने, मैंने काट ली थी, काट के धो के कढ़ाई में चढ़ा दी थी, उसमें नमक डाल दी। नमक डालने की वजह से साग कितना कम हो गया देखिए। आप इसको ढक देंगे, थोड़ी देर के लिए छोड़ दूंगी, अच्छे से उबल जाए साग। फिर इसकी भुज्जी बनाऊंगी मैं। अब ये बन गया है, उबल गया है, तो एक टोकरी में मैंने इसको डाल दिया ताकि पानी इसकी निचोड़ जाए। कढ़ाई में मैंने तेल ले ली थी थोड़ी सी, एक हरी मिर्ची फाड़ के डाल दी, लहसुन डाल दी कूट के। अब साग को डाल दूंगी क्योंकि थोड़ी सी इसको भून के साग को डाल दूंगी क्योंकि मुझे भुज्जी बनानी है ना साग की। ये देखिए डाल दिया मैंने कलमी की साग। आप लोगों में कौन कौन खाते हैं पता नहीं, हमारे यहाँ तो बंगालियों में कलमी की साग बहुत पसंद करते हैं, खाया जाता है। यहाँ तो शायद इस टाइम साग कोई नहीं खाते होंगे ना। भुज्जी बन गई मेरी, देखिए कितना सारा साग था और कितना सा हो गया। इधर मैंने फिश फ्रिज में से निकाल के, रेहू फिश है ये, निकाल के रखी थी नमक लगा के। और आलू ऐसे काट ली हूँ बड़ा बड़ा करके, गोभी को भी ऐसे काट लूँगी, सब ऐसे ही काट ली मैंने। सब्जी बनाऊंगी गोभी आलू फिश। इधर मैंने प्याज बारीक करके काट ली, लहसुन हरी मिर्ची दो ले लिया, धनिया चॉप कर लिया, आलू को कुकर में डाल दिया क्योंकि मुझे आलू उबाल लेनी है। देखिए फ्रेंड्स मेरे घर में क्या अनोखी ये हो गया, इधर बीच में जितना टाइल्स था, ये टाइल्स एकदम से झड़ गया। मेरी बेटी के हाथ में देखिए गंदा गंदा लग गया, क्योंकि इन पे ना पुट्टी कर दिया इन्होंने ना, सीमेंट निकल गया था। तो पुट्टी झाड़ रही थी तो हाथ ऐसे गंदा हो गया था। अब ये सिम पुट्टी तो कर दिया, इन्होंने पेंट ढूंढ रहे थे किस कलर की मतलब पुताई कर देंगे इतनी सी जगह में, क्योंकि बेकार लग रहा था फ़िलहाल। तो सारे टाइल्स तो झड़े नहीं थे, इतना ही टाइल्स झड़ा था। इधर मैं फ़िश में नमक हल्दी मिला ली क्योंकि मुझे फ्राई करनी है। एक बार जा रही थी, एक बार आ रही थी इनको देखने के लिए। आलू भी उबल चुका था मेरा। कढ़ाई में तेल डाल दिया, सरसों के ही तेल डाला मैंने, क्योंकि गोभी को पहले फ्राई कर लूँगी। तो तेल गर्म हो चुका है, गोभी डाल दिया मैंने। एक बार उन लोगों के पास जाके देखना पड़ रहा था, फिर आके खाना बनाना पड़ रहा था। गोभी में नमक, हल्दी डाल दिया, थोड़ी सी फ्राई कर लूँगी बढ़िया से, बिल्कुल ब्राउन ब्राउन कलर आ जाएगा गोभी में। देखिए हो गया फ्राई, इसको उतार लूँगी मैं। फिर कढ़ाई में सरसों की तेल दोबारा डाल दूँगी क्योंकि मुझे फ़िश फ्राई करनी है, इसी की सब्ज़ी बनेगी आज। फ़िश छोड़ देंगे कढ़ाई में, देखिए तेल गर्म हो चुका है तो। किस किस को फ़िश पसंद है ज़रूर कमेंट पे बताना, मुझे तो बहुत पसंद है। ये रेहू फ़िश थी, दूसरे तरफ़ पलट दी मैंने क्योंकि कलर आ चुका है, फ्राई भी हो चुका है। देखिए फ़िश भी फ्राई हो गया, गोभी भी फ्राई हो चुका है। कढ़ाई में जो तेल बचा था उसमें मैंने थोड़ी सी कलौंजी और हरी मिर्ची और प्याज बारीक चॉप्ड करके डाल दिया। मसाले में था हल्दी, कश्मीरी मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, इन सबको भूंज लूँगी। ऐसे भूंजूंगी तो जल जाएगा, तो थोड़ी सी पानी डाल के भूंज रही थी मैं, पानी डाल दी थी। भून चुका है, उबला हुआ आलू डाल दूँगी इसी में, इनको भी मसाले के साथ फ्राई कर लूँगी बढ़िया से। फिर मैं इसमें गोभी भी डाल लूँगी। अब जो गोभी फ्राई करके रखी थी वो डाल दूँगी, उसको भी मसाले के साथ आलू गोभी मिक्स करके फ्राई कर लूँगी बढ़िया से। अब मैं पानी डाल दूँगी क्योंकि हमें झोल खाना है, बिल्कुल मछली की झोल, माछेर झोल बंगालियों में कहते हैं। तो बन चुका है मेरा झोल। अब मछली के बिना कैसे बनेगा, तो मैंने मछली डाल दिया यहाँ पे, जो फ्राई करके रखी थी मैंने, इनको डुबो दूँगी कढ़ाई में बिल्कुल झोल के साथ खोलते हुए, तब अच्छा लगेगा, अच्छे से बढ़िया से पकेगा, जिसके लिए मैं ढक दूँगी एक ढक्कन से। तो फिर दो मिनट बाद आके खोल के देख लीजिए, ये देखिए मेरे झोल बन चुका है। आप जो मैं धनिया बारीक करके काट रखी थी वो डाल दूँगी इसी में, क्योंकि इसमें खुशबू बढ़िया आता है ना, मछली की झोल में धनिया डाल दो तो।
तो बन गया मेरा सब्ज़ी, अब खा लेते हैं फटाफट क्योंकि लेट हो चुका है, बहुत टाइम हो गया, खाना खाने बैठ गए। पहले मैं साग से खाऊँगी जिसकी भुज्जी बनाई थी मैं, बहुत पसंद है हम लोगों को। अब मैं ले लूँगी एक बड़ा सा पीस मछली का और ले लूँगी एक गोभी की टुकड़े, एक आलू और थोड़ी सी झोल। अब खाएँगे। आइए फ्रेंड्स, आप लोग भी ज्वाइन कर लीजिए हमारे घर मछली झोल खाने के लिए। Thank you. और शाम को शाम को हम गए थे गणपति जी लेने। गणपति बप्पा मो।